तुम सब की क्लास टेंथ शुरू तो नए नए रेफरेंस बुक्स, क्वेश्चन बैंक्स और अपनी latest एनसीईआरटी के साथ हो चुकी है। बट अगर नहीं चाहते हो कि तुम्हारी क्लास टेंथ रिग्रेट के साथ खत्म हो तो प्लीज ये सात बड़ी गलतियां मत करना, वरना सात समुद्र पार करने के बाद भी 95% लाने का सपना सपना ही रह जाएगा। के साथ padhle सीनियर्स को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि हम रहें टेंथ के साथ भी और टेंथ के बाद भी। क्या हाल padhle गैंग, जैसे तुम्हारे माता पिता अपनी गलतियां भुला चुके हैं, नहीं नहीं खैर तुम याद हो उन्हें, और तुमने अपनी बचपन की गलतियां शायद भुला दी है। अब वक्त आ गया है जो गलतियां तुम प्रेजेंटली कर रहे हो उन्हें नोटिस करने का। ये सात मिस्टेक्स काफी ध्यान से सुनना, इसका सॉल्यूशन भी बताऊंगा डिटेल में। मिस्टेक वन, रेफरेंस। क्या हमें रेफरेंस बुक्स लगानी चाहिए, and specially the question mark comes over R D Sharma, क्योंकि आर डी शर्मा एक बल्कि बुक है। वैसे तो तुम्हें थिक चीज़ें काफ़ी पसंद है, बट जब बात आर डी शर्मा की आती है तो क्वेश्चन होता है कि क्या आर डी शर्मा नेसेसरी है, क्या इसके बिना हमारे 95, 96, 97% तक मार्क्स नहीं आ सकते? तो ध्यान से सुनो, जब भी बोर्ड exams का पेपर सेट होता है, स्पेशली Maths का, तो उसमें जनरली बेसिक Maths में तो समझ लो सारे के सारे एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चंस ही होते हैं, सारे के सारे, बस वैल्यू चेंज होती है उसमें। वहीं स्टैंडर्ड Maths की अगर हम बात करें तो वहां पर क्वेश्चंस एक पैटर्न में सेट होते हैं। 75% क्वेश्चंस होते हैं ऑलमोस्ट एनसीईआरटी बेस्ड, यानी बिल्कुल वो नहीं कि सेम क्वेश्चन में नंबर या फिर क्वांटिटीज चेंज कर दी, इंस्टेड वहां पर एनसीईआरटी के पैटर्न पे होते हैं क्वेश्चन 75%। देन उसके बाद जो हमारा 15% क्वेश्चन होता है वो होता है थोड़ा सा ट्रिकी क्वेश्चन, जैसे कुछ रेफरेंस बुक्स के एग्जाम्पल से आ सकता है तो कुछ एनसीईआरटी एग्जाम्पलर बुक से। वहीं जो बचा हुआ 10% क्वेश्चन है ये एवरेज स्टूडेंट्स के लिए होता ही नहीं है, क्योंकि उनके तो अगर 90% क्वेश्चन अटेम्प्ट हो गए उसमें से ठीक ठाक मार्क्स आ गए तो उसमें ही वो खुश हैं। बट टॉपर्स को ट्रिक करने के लिए होते हैं, जिसके लिए Maths में तुम्हें चाहिए कंसिस्टेंसी। यानी अगर तुम लगातार किसी एक अच्छी बुक से प्रैक्टिस करते रहो, जैसे कि R D Sharma, R D Sharma के सिर्फ सॉल्व एग्जाम्पल्स भी लगातार, यानी डेली 15 से 20 क्वेश्चन सॉल्व करते रहोगे तो कंसिस्टेंट हो जाओगे, सिली मिस्टेक्स कम करोगे, कैलकुलेशन में मिस्टेक्स कम करोगे और वो 10% क्वेश्चन के चांसेस तुम्हारे बढ़ जाएंगे। तो ये सेम चीज़ अप्लाई होती है हर एक सब्जेक्ट पे, और इस पूरे के पूरे पैटर्न से जो मैंने एक मिनट में समझाया, इससे तुम एनालाइज कर सकते हो कि तुम्हें आर डी शर्मा चाहिए या नहीं। अगर तुम्हारा 100% क्वेश्चन अटेम्प्ट करने का टारगेट है और वो जो 5-10% क्वेश्चन फंसाने वाले होते हैं उसमें बिना सिली मिस्टेक किए अच्छा करना चाहते हो तो आर डी शर्मा ज़रूर ले लेना, और उसके सिर्फ सॉल्व एग्जाम्पल्स भी लगा लोगे तो एक अच्छा स्कोर कर पाओगे। और बाकी सब्जेक्ट में कौन सी बुक या क्वेश्चन बैंक लेनी है ये मैं बता रहा हूँ मिस्टेक नंबर 5 में। Moving on to second, NCERT कैसे करें। अब हमने इतना तो देख लिया है कि सारे टॉपर्स बोल रहे होते हैं NCERT is 100% enough, NCERT is 100% enough, NCERT is everything. But एनसीईआरटी करनी कैसी है, कैसे डाइव करना है, उसको समझने के लिए उठा लो अपना इस बार का cbse का सैंपल पेपर और उसको एक बार स्क्रॉल करके देखो। पहले मिलेगा सबसे पहला ही एक्टिविटी का क्वेश्चन, फिर नीचे थोड़े बहुत बॉक्सेस से क्वेश्चन, फिर एनसीईआरटी की जो थ्योरी है ना उससे हूबहू क्वेश्चन नहीं आ गया है लीनियर, खासकर साइंस में। जैसे सोशल साइंस में आ सकता है लीनियर क्वेश्चन कि ये एक्ट या फिर ये इवेंट किस ईयर में हुआ, किस सन में हुआ, किसने किया। बट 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 ये चीज़ अप्लाई नहीं होती है साइंस में, क्योंकि साइंस में थोड़ा सा घुमा कर लॉजिकल रीजनिंग के साथ क्वेश्चंस आ रहे हैं और वैसे क्वेश्चंस करने के लिए तुम्हें एनसीईआरटी के पैराग्राफ्स का एग्जैक्ट मीनिंग मालूम होना चाहिए, वो क्वेश्चन में कैसे यूज़ होगा वो मालूम होना चाहिए, प्लस एनसीईआरटी की एक्टिविटीज़ और बॉक्सेस भी मालूम होने चाहिए। और इसके लिए you can go through the website padhle Akshay dot com, उसके बाद साइंस में जाओ और वहाँ पर सारे के सारे ये नोट्स देखो। इन नोट्स में हमने एक्टिविटीज़ डाली है, बॉक्सेस डाले हैं और बिल्कुल एनसीईआरटी की लाइन्स ही डाली हैं। जैसे अगर एसिड बेस का ये चैप्टर है ना, तो ये इंडिकेटर से स्टार्ट नहीं हो रहा है जैसे एनसीईआरटी में स्टार्ट हो रहा है, इंस्टेड ये लॉजिकल तरीके से स्टार्ट हो रहा है जिससे क्वेश्चन फ्रेम होंगे। जैसे एसिड के पॉइंट्स, एसिड के कौन-कौन से पॉइंट से क्वेश्चन फ्रेम होंगे। फिर अगर रिएक्शन है तो रिएक्शन का फॉर्मूला कि कौन से फॉर्मूले पे बेस्ड ये रिएक्शन है, ताकि कोई भी रिएक्शन एग्जाम में आ जाए और तुम ना फंसो। इस तरह से हर सब्जेक्ट के notes science, maths, social science की वेबसाइट पर डले हुए हैं फॉर फ्री ऑफ कॉस्ट, जाकर चेक करो। Moving on to number third इस कोई भी सब्जेक्ट है उसके अगर बेसिक्स नहीं क्लियर हैं और अगर क्लियर नहीं कर रहे हो तो आगे समझ नहीं आएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर हम साइंस की बात करते हैं तो उसमें अगर रिएक्शंस नहीं समझ में आ रहे हैं तो पहले केमिकल कंपाउंड्स देखो कैसे बनते हैं, कैसे क्रॉसिंग होती है, सी ए और सी एल माइनस कि कितने कितने आयन है, कैसे क्रॉस हुए और बन गया C A C L two. इस तरह से सारी बेसिक चीज़ें समझो, स्पेशली इन Maths. Maths में देखो कैसे कैलकुलेशन करनी है। जैसे अगर पाई का वैल्यू हमें ट्वेंटी टू बाई सेवन लेना है या थ्री पॉइंट वन फोर, इसमें बहुत डिफरेंस क्रिएट होता है। वहीं डेसिमल वाली चीज़ें हैं उसको फ्रैक्शन में करके सॉल्व करोगे तो ईजिली कैलकुलेशन होगा। ये सारे बेसिक्स क्लियर कर लेने के बाद तुमसे ट्रिग्नोमेट्री जैसे चैप्टर्स हो जाएंगे। Then let's move to mistake number four, syllabus slow down. सबका हो जाता है यार, शुरू शुरू में सबका अच्छा चल रहा होता है बट बाद में खराब हो जाती है स्पीड। क्यों? क्योंकि हम प्लान्स में बिखर जाते हैं कि एक प्लान चल रहा होता है स्कूल का कि इस तारीख को यूनिट टेस्ट, जैसे जुलाई अगस्त में यूनिट टेस्ट, फिर सितंबर अक्टूबर या नवंबर तक में तुम्हारा हाफ ईयरली, फिर preboards दिसंबर जैन में, और फिर फेब मार्च में boards. तो ये चल रहा है स्कूल का प्लान। वहीं अगर तुम कोचिंग कर रहे हो तो उसके अलग टेस्ट चल रहे हैं और तुम बीच में झूल रहे होते हो कि मैं इधर चलूं या उधर, और अटक के रह जाते हो। तो प्लीज़ अपना खुद का इन दोनों प्लान्स को, अगर तुम कोचिंग स्कूल दोनों जा रहे हो तो दोनों चीज़ों को एनालाइज करके अपना खुद का एक रिटर्न कैलेंडर प्लान बना के रखो और उसके अकॉर्डिंग चलो कि इतने मंथ में मेरे इतने चैप्टर्स हो जाएं ताकि सिलेबस ईजिली कंप्लीट हो। और सब्जेक्ट वाइज सब्जेक्ट चार मंथ्स में सिलेबस कैसे करना है उसकी ये वीडियोस आ चुकी हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Now fifth most important point is कि इस साल कौन सी ऐसी बुक उठा लें जिससे हमारे सारे टाइपोलॉजी के क्वेश्चंस हो जाएं, चाहे वो एसएसटी के इमेज बेस्ड क्वेश्चन हो, साइंस के केस बेस्ड क्वेश्चन हो, Maths के फंसा देने वाले क्वेश्चन हो जैसे ऑब्जेक्टिव, सब्जेक्टिव और केस बेस्ड। तो cbse का पैटर्न अगर देखो ना भाई, 50% कॉम्पिटेंसी, 30% सब्जेक्टिव और 20% ऑब्जेक्टिव। तो उसके साथ सिर्फ इतना मत देखो, साथ साथ में cbse के सैंपल पेपर्स को एनालाइज करो और फिर जाकर कोई भी बुक मार्केट में परचेज करना। और ये सारे एनालिसिस के बाद मैं अगर तुम्हें रिकमेंड करूं तो मेरे लिए सबसे बेस्ट बुक इस टाइम पे मार्केट में होगी ओसवाल गुरुकुल की क्वेश्चन बैंक्स, क्योंकि इनके क्वेश्चन बैंक्स नहीं, एम एल क्यूज हैं, यानी मोस्ट लाइकली क्वेश्चंस, जो क्वेश्चन के सबसे ज़्यादा चांसेस हैं आने के, वो क्वेश्चंस इन्होंने इंक्लूड किए हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इंक्लूड किए हैं। हर बुक को एनालाइज करने के बाद ये नाम लिया है, तो प्लीज़ एक बार चेक करना, लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
मस्त प्लान है।
Point number 6, time manage कैसे करें, मतलब कोचिंग, स्कूल और ये सब के बीच टाइम मैनेज कैसे करें। तो खुद का एक टाइम बना करके, खुद का एक प्लान बना करके, खुद का एक कैलेंडर बना करके पूरा ईयर वाइज प्लान बना सकते हो, जो मैंने पॉइंट फोर में ऑलरेडी बता दिया है। डिटेल टाइम टेबल की वीडियो ये मिल जाएगी, डिस्क्रिप्शन में जाकर देख लेना। And the last point, point number seventh is hand writing. बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क सबके दिमाग में बैठ जाता है कि अगर मेरी हैंड राइटिंग खराब है तो मेरी बात नहीं बनने वाली। जैसे अगर मेरी हाइट अच्छी नहीं है तो सामने वाली से मेरी बात नहीं बनने वाली, बट एक्चुअली ऐसा होता नहीं है। वहाँ आती है तुम्हारी स्किल्स की चीज़ें। सिमिलरली हैंड राइटिंग में कैसे तुम वर्ड्स और लेटर्स को लिख रहे हो, कितना डिस्टेंस दे के लिख रहे हो, ये मैटर नहीं करता है। प्रेजेंटेशन और हैंड राइटिंग में काफ़ी डिफरेंस है। प्रेजेंटेशन में जैसे पैरेलल टेबल्स बनानी होती है डिफरेंशिएशन के टाइम, एंड सोशल साइंस में सारे आंसर पॉइंट्स में लिखने होते हैं। फिर उन पॉइंट्स हो चाहे पैराग्राफ, तुम जितने भी इंपॉर्टेंट वर्ड्स या कीवर्ड्स यूज कर रहे हो उसे हाईलाइट नहीं, अंडरलाइन करना होता है पेंसिल की मदद से। एंड Maths में टू प्रूव, गिवन, सॉल्यूशन, कैसे स्टेप बाय स्टेप लिखना है, ये सारी चीज़ें हैं part of presentation, not just hand writing. तो हैंड राइटिंग से इनसिक्योर मत हो, अपनी स्किल्स और प्रेजेंटेशन पे काम करो और वो जल्द तुम्हारी होगी। I am talking about boards and 95% dream. अब इतने सारे 7 पॉइंट जो सुने हैं ना, इसको एटलीस्ट एक लोग को तो शेयर कर देना कि उसका भी भला हो, सेल्फिश मत बनो, और नोटिफिकेशन छेड़ देना कि तुम्हारा भला हो, अगली वीडियो मिस ना हो। एंड then क्या, अब जाना, जा पढ़ ले।